भोपाल धीरे धीरे अब drugjunction बनता जा रहा है। क्राइम ब्रांच ने यहां एक बड़ी कार्रवाई की है। पांच करोड़ रुपए की दस किलोग्राम चरस यहां बरामद हुई है। एक नेपाली तस्कर, BhopaliDalal और मुंबई के ग्राहक को इस मामले में गिरफ्तार किया गया है। नेपाल से तस्करी करके मुंबई ये चरस लाया जा रहा था। छब्बीस मई को इटारसी में एक सौ दस करोड़ का ड्रग्स पकड़ा गया था और बता दें कि MDdrugs के साथ तीन नाइजीरियन लड़कियां भी पकड़ाई थीं। और अब आप देखिए, क्राइम ब्रांच ने एक बड़ी कार्रवाई की है। अफगानिस्तान से नेपाल के रास्ते भारत में इस चरस का सप्लाई हो रहा था। भोपाल से मुंबई ये चरस जा रहा था। उस दौरान ये सभी आरोपी पकड़ाए।
क्राइम ब्रांच को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। मादक पदार्थों की तस्करी करने वाले बड़े गिरोह को पकड़ा है। अमित कुमार एसपी क्राइम हमारे साथ है। सर, एक बड़ी सफलता क्राइम ब्रांच को लगी है। कितना मादक पदार्थ जब्त किया गया है, कहाँ से ये लोग ला रहे थे?
दरअसल दस किलो चरस जो है वो जब्त किया गया है। बेसिकली इनका पूरा एमओ कुछ इस तरीके से था कि ये नेपाल से चरस, हाई क्वालिटी चरस को लाते थे और लाने के बाद कानपुर के सहारे रूट करते हुए ये भोपाल में लाते थे। कुछ कंजम्पशन भोपाल में होती थी और बाकी जो है मुंबई में होती थी। तो हमने तीनों जो ओरिजिनेशन पॉइंट है नेपाल से, जो ट्रांजिट कुरियर पॉइंट है जो भोपाल का है और जो फाइनल कंजम्पशन पॉइंट है मुंबई का, उन तीनों चेन्स को हमने जो है ब्रेक किया है, तीनों के आरोपियों को पकड़ा है और अभी दस किलो चरस जो है हमने जो है पकड़ी है। आगे और भी चरस मिल सकती है इसी केस में, अराउंड तीन से चार किलो चरस अभी अभी और हमें मिलेगी। तो इस पर जो है अभी हम और काम कर रहे हैं और आगे जो है जैसे भी कार्रवाई होगी हम आपको बताएंगे।
मुख्य सरगना सर कौन है इसमें, कौन, कितना बड़ा गिरोह था, कहाँ कहाँ तक इसकी चेन फैली हुई?
बिल्कुल, दरअसल जो है बहादुर करके एक व्यक्ति है जो नेपाल का रहने वाला है और आ, नेपाल के बाद वो हाल पश्चिमी चंपारण बिहार का भी रहने वाला है। बेसिकली इसके रिश्ते दोनों जगह हैं। इसी रिश्ते को जो है वो आ, मतलब बेसिकली यूज करता था और ईजी जो ये स्मगलिंग करके नेपाल के रास्ते बिहार लाता था और वहाँ से फिर ट्रांजिट करते हुए कानपुर होते हुए फिर ट्रेन के रास्ते से भोपाल आती थी और फिर मुंबई तक जाते थे। तो मुख्य जो सरगना है वो आपको मुंबई के और जो बहादुर करके जो व्यक्ति हमने पकड़ा है, बाकी जो ट्रांजिट कुरियर है जो शाहजहानाबाद भोपाल का रहने वाला है वो कुरियर का काम करता था, उसके ऊपर भी हमने जो है कुरियर के लेवल की जो है क्वांटिटी रखी है और आगे भी जो है पूछताछ पे जो और कार्रवाई की जाएगी।
महिला और उसका देवर बताया जा रहा है वो मुख्य आरोपी है।
हाँ,
सर, वो कहाँ से, वो किस तरीके से इस गिरोह में, इस तरीके के धंधे में शामिल हुए?
बेसिकली महिला और देवर जो है वो पहले भी मुंबई में इस तरीके से जो है कार्रवाई कर चुके हैं, चरस की तस्करी करते हैं। और जो हमें जानकारी मिली थी तो जो भोपाल का व्यक्ति है उसने जो है आ, कानपुर से जो इनफैक्ट नेपाल से जो चरस आती थी और इनको इन दोनों को लिंक किया था और लिंक करने के बाद जो है ये सप्लाई का पूरा का पूरा काम किया था।
दस किलो चरस काफ़ी ज़्यादा है सर, कैसे चैन बनाते? तो मुंबई के कुछ लोगों तक आप महाराष्ट्र की पुलिस से भी आप संपर्क करने वाले, यूपी पुलिस से भी संपर्क करने वाले?
बिल्कुल, तो कानपुर पुलिस से भी हम संपर्क, इनफैक्ट जो है बिहार पुलिस से हम संपर्क करेंगे जहाँ का ये रहने वाला है। कानपुर से भी तस्करी होती है तो वहाँ पे भी हम संपर्क करेंगे और मुंबई की जो एंटी नारकोटिक्स सेल है उसको भी हम संपर्क करेंगे ताकि और ये जानकारी लेंगे कि एंटी नारकोटिक्स सेल में ये महिला और जो देवर हैं उनके ऊपर पहले से भी कोई अपराध जो है प्रकरण दर्ज है कि नहीं है। इसको दृष्टिगत रखते हुए और भी जो चेन्स है उस पर भी हम काम कर रहे हैं, कुछ और व्यक्तियों के नाम आए हैं और जल्दी से जल्दी जो है और भी जो भी चरस की कंजम्पशन है उसको जो है हम ब्रेक करने का प्रयास करेंगे।
Madhya Pradesh पुलिस जो है और भोपाल की क्राइम ब्रांच, अब हम कहें बिहार की बात करें जहां का वो रहने वाला है मुख्य आरोपी, और दूसरा यदि महाराष्ट्र की बात करें एंटी नारकोटिक्स विभाग जो मुंबई की है उससे संपर्क किया जाएगा और साथ में यूपी पुलिस से भी संपर्क किया जाएगा। चेन का पता किया जाएगा कि इनके गिरोह में और कौन लोग शामिल हैं। आने वाले समय में इस पूरे मामले में और बड़े खुलासे होने की उम्मीद है। कैमरा पर्सन भरत बुंदेला के साथ आकर्ष शर्मा, बंसल न्यूज, भोपाल।
चलिए संवाददाता आकर्ष का हम रुख कर लेते हैं। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ लाइव जुड़ रहे हैं आकर्ष। हमने देखा कि इससे पहले भी MDdrugs के साथ तीन नाइजीरियन लड़कियां पकड़ाई थीं और अब एक बड़े गिरोह का खुलासा हुआ है। देवर भाभी गैंग इसे कहा जाता है और काफी लंबा इनका चेन हो सकता है, क्योंकि जैसा कि जिक्र किया गया है अफगानिस्तान से नेपाल के रास्ते ये ड्रग्स भारत लाया गया और मुंबई में ये सप्लाई हो रहा था, यानी अलग अलग राज्यों में भी इसके लिंक मिल सकते हैं। फिलहाल क्या कुछ कहना है अधिकारियों का, किस तरह से इस मामले की जांच आगे होगी?
जी शुभांगी, का भी संवेदनशील मामला है। जिस तरीके से नेपाल से जो चरस लाया जा रहा था, सबसे पहले वो ना कानपुर लाया गया और उसके बाद वो भोपाल होती हुई मुंबई पहुंचाया जा रहा था। और ये ड्रग्स, सबसे मेन महत्वपूर्ण बात यह है कि 10 किलो जो चरस लाया गया था वो हाई प्रोफाइल पार्टीज और उसका जो वीआईपी लोग हैं उन तक पहुंचाने की बात सामने आई है। इसका बॉलीवुड कनेक्शन भी निकाल निकल सकता है। यही कारण है कि भोपाल की जो क्राइम ब्रांच है वो महाराष्ट्र की पुलिस की बात करें या एंटी नारकोटिक्स विभाग की बात करें, इन दोनों से ही संपर्क करेगी। उसके साथ बिहार, क्योंकि जो गिरी करके जो मुख्य आरोपी है जिसके पास नेपाल की भी नागरिकता बताई जा रही है, नेपाल में भी उसका बाकायदा घर है जहां से वो नेपाल के रास्ते रास्ते भोपाल, कानपुर लाते हुए, भोपाल लाते हुए, मुंबई लाते हुए पूरी जगह पर सप्लाई करता था। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है शुभांगी कि भोपाल की यदि बात करूं तो अभी करीब एक महीने पहले ही भोपाल क्राइम ब्रांच ने डेढ़ क्विंटल गांजा जब्त किया था और उसमें भी यदि हम बात करें तो वो उड़ीसा से लाया गया था और उसके बाद अन्य राज्यों में उसको पहुंचाया जा रहा था। क्या भोपाल Madhya Pradesh एक सेफ जोन बनता जा रहा है? इससे पहले इटारसी की बात करें तो तीन नाइजीरियन लड़की पकड़ाई थी, करोड़ों रुपए का उनसे ड्रग्स बरामद किया गया था। Madhya Pradesh एक सेफ जोन बन रहा है क्योंकि बीच में मध्य में ये है, यहाँ पर जो ड्रग्स suppliers हैं ये गढ़ बना रहे हैं, जंक्शन बना रहे हैं। यहाँ पर सबसे पहले ड्रग्स की बात करें या चरस की बात करें या गांजे की बात करें, वो यहाँ पर लाते हैं और यहाँ पर लाने के बाद चाहे वो महाराष्ट्र हो, चाहे वो यूपी हो, चाहे पश्चिम बंगाल हो, अन्य राज्यों, तमाम जगहों पर यहीं से जो है मादक पदार्थों की सप्लाई की जाती है। और यही कारण है कि अब पैनी निगाहों के साथ जो क्राइम ब्रांच है वो पैनी निगाहों के साथ कार्रवाई कर रही है। ये जो अभी देवर भाभी गैंग जो पुलिस की गिरफ्त में आई है, क्राइम क्राइम ब्रांच की गिरफ्त में जो आई है, उसके जो तार हैं बताए जा रहे हैं कि करीब पांच से आठ राज्यों में जुड़े हुए हैं। मतलब सिर्फ महाराष्ट्र में ये सप्लाई नहीं की जा रही थी, अन्य राज्यों में भी ये सप्लाई करते थे। करीब तीन से चार साल पहले से ये इस तरीके का कार्य कर रहे हैं। जब से जो महिला बताई जा रही है उसकी पति का जब से देहांत हुआ है, जब से वो अपने देवर के साथ मिलकर जो बिहार का एक शख्स है उसके साथ मिलकर पूरे प्रदेश में इस तरीके से गांजे की सप्लाई कर रही है। एक मुखबिर की सूचना पर प्राप्त हुई थी जानकारी के बाद ये कार्रवाई की गई थी। क्राइम ब्रांच को खुद इतना नहीं पता था कि इतना ज्यादा संख्या में दस किलो चरस इनसे बरामद होगा। लेकिन अब सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि करीब तीन से चार राज्यों की पुलिस समन्वय के साथ कार्रवाई करेगी। तो हम कह सकते हैं कि मुंबई में चाहे हम बात करें जो वीआईपी लोगों तक सप्लाई करने की बात हो रही है, चाहे बॉलीवुड का कनेक्शन निकल रहा है, वहां पर किनके द्वारा सप्लाई की जाती थी, कहां से ऑर्डर दिया जाता था, नेपाल से जो चरस लाई गई है, अफगानिस्तान के रास्ते लाई गई है, और कौन कौन लोग हैं, उन तमाम लोगों पर एक लिस्ट बनाई है बनाई गई है। क्राइम ब्रांच ने करीब पंद्रह लोगों की और लिस्ट बनाई है जिनको जिनकी तलाश की जा रही है। वो अन्य राज्यों में भी हो सकते हैं, शायद क्राइम ब्रांच की कार्रवाई के बाद वो भाग भी गए हों। लेकिन हम ये कह सकते हैं कि Madhya Pradesh एक सेफ जोन बन रहा है ड्रग माफियाओं के लिए।
बिल्कुल
वो यहाँ पर जंक्शन के तौर पर यहाँ पर ड्रग्स ला रहे हैं, चाहे गांजा हो, चाहे ड्रग्स हो, चाहे चरस हो, यहाँ ला रहे हैं और पूरे प्रदेश भर में सप्लाई कर रहे हैं। अब यहाँ पर यहाँ की पुलिस को काफी संवेदनशीलता के साथ कार्य करने की जरूरत है, नहीं तो आने वाले समय में हम कह सकते हैं कि जैसे उड़ता पंजाब था वो Madhya Pradesh भी बन सकता है।
बिल्कुल सही कहा आपने आकर्ष।
शुभांगी।
और जिस तरह से हम देख रहे हैं कि Madhya Pradesh एक सेफ जोन बन रहा है और एक हब बन रहा है ड्रग्स सप्लाई का। इससे पहले भी हमने देखा था कि इटारसी में तीन लड़कियां पकड़ाई थी, नाइजीरियन लड़कियां थी जिनके पास से MDdrugs मिला था। यानी एक तरह से कहा जाए कि यहां पर खास करके Madhya Pradesh में जो BhopalItarsiroute है वो ड्रग्स सप्लायर के लिए एक Safecorridor बनता जा रहा है। और अब पुलिस को और भी ज्यादा सख्ती की जरूरत है। जिस तरह से क्राइम ब्रांच ने आज इस बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया है, इस पूरे मामले का खुलासा तब होगा जब अलग-अलग चेन्स का खुलासा होगा और देखना होगा कि अब क्या कुछ कार्रवाई इस पूरे मामले में होती है। लेकिन एक बड़ी कार्रवाई से हम कहेंगे क्राइम ब्रांच की बड़ी सफलता भी कि भोपाल में जिस तरह से गांजे की और ड्रग्स की तस्करी हो रही थी, दो आरोपी मुख्य रूप से जो इसके में पूरे इस जाल में बिछाने में लगे हुए थे, उन पर कार्रवाई हुई है। और अब देखना होगा कि आगे क्राइम ब्रांच इसमें क्या कुछ रुख अपनाती है। धन्यवाद आकर्ष तमाम बातचीत के लिए।